बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, आप सब कैसे हैं? I hope कि आप सब अच्छे होंगे और आपकी दुआओं से अल्हम्दुलिल्लाह हम सब भी अच्छे हैं। तो आज हमने बनाए हैं वाइट चिकन कढ़ाई, ये बहुत ही मज़े की बनती है। तो चलिए देख लेते हैं। वाइट चिकन कढ़ाई बनाने के लिए हमने यहाँ पर गैस के ऊपर एक कढ़ाई गर्म होने के लिए रखी और इसमें डाल देते हैं पचास ग्राम बटर। साथ में हम इसमें पचास एम एल तेल डाल देते हैं। दोनों चीज़ हम यहाँ पर तेल और घी का ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं, तेल और बटर का। इस कढ़ाई में आप थोड़ा सा ज़्यादा ही तेल घी और बटर का यूज़ करें, बटर से टेस्ट बहुत ही बेहतर आता है। तो यहाँ पर हमने इसमें हल्का से इसे गर्म करा और इसमें डाल दिया 500 ग्राम चिकन, जिसे हमने अच्छे से धो के साफ़ करके रखा था। और चिकन आप हड्डियों वाला लें ताकि ज़्यादा टेस्टी बने। इसको हमने दो तीन मिनट तक अच्छे से भून लेना जब तक कि इसका कलर चेंज नहीं हो जाता। और अब हम इसमें डालेंगे लहसुन अदरक का पेस्ट एक टेबल स्पून फुल भर के। इसके साथ भी हम इसे दो मिनट के लिए भूनेंगे जब तक कि इसकी कच्ची स्मेल ख़त्म नहीं हो जाती। इसी तरीके से भूनते हुए चिकन 50 परसेंट तक कुक हो जाएगा। हम इसे हर मसाले के साथ भूनते रहेंगे। इसको बनाने का तरीका बिल्कुल अलग है और बहुत ही टेस्टी बनती है ये कढ़ाई। अब हमने यहाँ पर इसे अच्छे से भून लिया है, ये देखिए। अब हम यहाँ पर प्याज शामिल करेंगे। तो इसमें प्याज पीसे हुए जाएंगे, कच्चे प्याज लेके हमने उसे मिक्सर में पीस लिया है। तो यहाँ पर छोटे साइज़ के चार प्याज लिए थे हमने, आप मीडियम साइज़ के हों तो तीन प्याज ले लें। और इसके साथ भी इसे अच्छे से भूनना है। गैस की फ्लेम मीडियम और हाई के बीच रखें, स्लो कर देंगे तो चिकन गल जाएगा और मसाले कच्चे रह जाएंगे। और इसे चलाते रहें। प्याज का कलर बहुत ज़्यादा डार्क नहीं करना है, सिर्फ कच्ची स्मेल ख़त्म होने तक इसे पाँच मिनट तक हम भूनेंगे। तो ये देखिए मसाले हमारे अच्छे से भून गए हैं। अब यहाँ पर हम गैस की फ्लेम स्लो कर देंगे और कुछ पाउडर मसाले देख लेंगे। पाउडर मसालों में हमने डेढ़ टीस्पून धनिया का पाउडर लिया है, एक टीस्पून काली मिर्चों का पाउडर लिया है, नमक लें आप अपने टेस्ट के हिसाब से, एक टीस्पून सफ़ेद मिर्चों का पाउडर लिया है। यदि आपके पास सफ़ेद मिर्चों का पाउडर नहीं है तो आप डेढ़ टीस्पून काली मिर्च का पाउडर डाल सकते हैं। हाफ टी स्पून गरम मसाला पाउडर लिया है और चार पांच दाने काली मिर्च के डाले हैं, ये ऐसे दिखने में अच्छे लगते हैं। इन सभी मसालों को इसमें डाल देते हैं। मिर्च और नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से एडजस्ट कर लीजिएगा। जब वाइट चिकन करी या कढ़ाई या मसाले ग्रेवी बनती है तो वो ज़्यादा तीखा नहीं होता है, तो उस हिसाब से आप मिर्ची देख लीजिएगा। इन मसालों के साथ भी हमने एक से दो मिनट तक भुनना है। गैस की फ्लेम स्लो रखना है। जब ये अच्छे से भुन जाएगा तो अब हम इसमें दही डाल देंगे। तो दही डेढ़ सौ ग्राम डाला है हमने यहाँ पर और इसे लगातार चलाएं ताकि दही फटे नहीं। गैस की फ्लेम स्लो रखेंगे।
तो ये देखिए इसका कलर चेंज हो चुका है। जैसे ही दही डालते कलर लाइट हो जाता है। अब हमने यहाँ पर इसे अच्छे से इसमें उबाल आ चुका है तो इसे कवर कर देंगे और कवर करके हम इसे पंद्रह मिनट तक पकाएंगे, जब तक कि चिकन आपका गल नहीं जाता। गैस की फ्लेम बिल्कुल स्लो रखें। ज़रूरत पड़े तो इसमें दो तीन चम्मच पानी डाल दें। तो बीच बीच में चलाना ना भूलें इसे। तो ये हो गया है, चिकन हमारा गल गया है। ये देखिए हमने इसमें पानी का यूज़ नहीं किया। यहाँ पर चार पांच हरी मिर्च को मैंने बड़े बड़े टुकड़ों में कट करके डाल दिया है। इसकी खुशबू बहुत अच्छी हो जाती है। साथ में हम यहाँ पर इसमें फ्रेश क्रीम डालेंगे। तो मैंने यहाँ पर सौ ग्राम फ्रेश क्रीम लेके डाला है इसमें। आप ये ज़रूर डालें, इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। क्रीम डालने के बाद हमें इसे ज़्यादा नहीं पकाना होता है, सिर्फ चार पाँच मिनट के लिए स्लो फ्लेम पे कुक करेंगे हम। तो अब मैं इसे कवर कर देती हूँ। गैस की फ्लेम स्लो ही रखेंगे सिर्फ पाँच मिनट के लिए। पाँच मिनट बाद आप देखेंगे कि ये बिल्कुल तैयार है। अब हम इसमें कसूरी मेथी डाल देंगे। तो ये एक टीस्पून कसूरी मेथी है और थोड़ा सा हरा धनिया था मेरे पास तो वो डाल देते हैं। हरा धनिया इसमें ज़रूर डालें, उसकी खुशबू काफ़ी अच्छी हो जाती है। इसे मिक्स करेंगे और कवर करके दो मिनट के लिए और पकाएंगे और ये फटाफट से बन करके तैयार है White Chicken Karahi। बहुत ही मज़े की बनती है। तो आप इस रेसिपी को इस तरीके से ज़रूर ट्राई करें एक बार। तो दो मिनट बाद हम इसे डिश आउट करेंगे। माशाअल्लाह से बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। गैस की फ्लेम ऑफ कर दी हमने और अब डिश आउट करते हैं। तो आप भी बनाएं, ज़रूर बनाएं, इसी तरीके से बनाएं। यदि आपको हमारे वीडियो पसंद आते हैं तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में। चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मिलते हैं इंशाल्लाह जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़, बाय।